आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में, जहां हम बात करेंगे रिलायंस की डील की डिटेल्स के बारे में। रिलायंस और फ्यूचर ग्रुप के बीच में डील ऑलमोस्ट फाइनल होने वाली है। गुप्त सूत्रों के अनुसार से एक प्रिंट मीडिया में न्यूज आई है जो हम आपको दिखाएंगे आगे, उसके बारे में सारी डिटेल का विस्तार से वर्णन किया जाएगा आपको, और आपको रणनीति भी बताई जाएगी आपको क्या करना चाहिए। अगर आपके पास फ्यूचर ग्रुप के कोई भी शेयर है तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में डालिए, हम आपको आंसर करने के लिए बताएंगे कि आपको सजेशन रहेगा उसके लिए। तो अगर सबसे पहले बात करें फ्यूचर ग्रुप और जो हमारे पास न्यूज आई है कि रिलायंस और फ्यूचर ग्रुप के बीच में मुकेश अंबानी ने डील जो है पूरा खत्म ऑलमोस्ट डील हो गई है, और उन्होंने डिसीजन लिया है Mukesh Ambani don't want to lose the brands. तो बिग बाजार का नाम ऐसे ही रहेगा, एफबीबी का नाम ऐसे ही रहेगा, सेंट्रल का नाम ऐसे ही रहेगा और इजी डे का नाम ऐसे ही रहेगा, क्योंकि उनको पता है कुछ जगह पर लोकल में ये नाम बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, इसके नाम की बहुत ज्यादा ब्रांड वैल्यू है, इसलिए इस बात के चलते हुए ये वहां पर नहीं है। ये शाम को साढ़े पांच बजे की खबर है, हम आपको अभी बहुत बता रहे हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप अभी समझिए इसकी डिटेल के बारे में जो हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो इसके हिसाब से जो डील की सबसे बड़ी समस्या थी वो बियानी का पर्सनल लोन था जो उसने अपने कंपनी को चलाने के लिए लिया हुआ था पर्सनल लेवल पर, और जो उनके प्लेज शेयर थे, ये दो चीजों की सबसे ज्यादा दिक्कत हो रही थी इसमें। तो अभी उन्होंने बताया है कि Big Bazaar, FBB, Central, Easy Day and Brand Factory, इनके सबके नाम as as it is return रखे जाएंगे। और जो पर्सनल डेप्ट है किशोर बियानी का रुपीज वो दो हजार रुपए, वो उसके ऊपर अभी नेगोशिएशन चल रहा है, उसको फाइनलाइज नहीं हुआ है। इन्होंने बताया है कि इनके ब्रांड वैल्यू बहुत ज्यादा है और रिलायंस के चेयरमैन जो है मुकेश अंबानी उस वैल्यू को लूज नहीं करना चाहते, क्योंकि कुछ लोकल जगह पर सब लोग ये नहीं जानते किशोर बियानी कौन है, फ्यूचर ग्रुप कौन है, वो सभी जानते हैं बिग बाजार क्या है। तो इस वजह से उन्होंने बिग बाजार, एफबीबी, सेंट्रल और इजी डे ब्रांड फैक्ट्री का रिटेन किया है एज इट इज। रिलायंस सूत्रों के अनुसार ये डील होगी रिलायंस रिटेल वेंचर लिमिटेड के थ्रू, आरआरवीएल के थ्रू, और जो ये एंटिटी जो मर्ज होके आएगी वो एफईएल के आप, आसपास आएगी। एफईएल की डिटेल हम आपको बताते हैं। FEL nothing is future enterprise limited, जो कि पांच एंटिटियों से मिक्स है, future retail, future consumer, future lifestyle, future supply chain and future network. अगर आपके पास कोई भी शेयर है तो आप बताइए हमें, हम आपको बताएंगे कि आपको क्या फ्यूचर में रिलायंस के शेयर मिल सकते हैं जब हमारे पास डील आएगी तो। Reliance close to acquiring future retail finalise plan with lenders. तो जो बैंकिंग सूत्रों के अनुसार से खबर मिली है उसके अकॉर्डिंगली भी इनकी जो डील है वो कहीं पे बिटवीन 23,000 टू 25,000 करोड़ की होने वाली है। तो काफी अच्छी डील रहेगी, स्टॉक काफी बम्पर ऊपर चलेगा जब ये डील फाइनल प्रिंट में आ जाएगी। और future logistics and apparel companies का भी एक स्टेक, माइनर स्टेक ले रहे हैं रिलायंस इस डील के अकॉर्डिंगली। और इन्होंने बताया है कि फ्यूचर ग्रुप के brand logistic and warehouse facility को एक्सपेंड किया जाएगा और the network size of RRVL will become 29 million square feet versus currently 23 million square feet. तो बहुत बड़ा एक्सपेंशन हो जाएगा। अगर आप देखें तो मोटा मोटा पांच।
करीब करीब 20 परसेंट पच्चीस परसेंट के आसपास इंक्रीज हो रहा है इनके कवरेज एरिया में। तो बहुत अच्छा एक्सपेंशन है रिलायंस के लिए भी, बहुत अच्छी बात है। इसकी जो कन्वर्ट उन्होंने ये एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये भी इन्फॉर्मेशन है कि बियानी का जो पर्सनल लोन है उसको इक्विटी में कन्वर्ट कर दिया जाएगा एफईएल की, और तब जाकर उसको आगे फर्दर फ्यूचर जो डील होगी कैश और शेयर स्वैप में होगी रिलायंस आरआरवीएल और एफईएल के बीच में। रेशियो बताया जाएगा बाद में, अभी हमारे पास एग्जैक्ट रेशियो नहीं है। बियानी का जो एग्जैक्ट लोन था वो बारह हजार सात सौ अठहत्तर करोड़ का था सितंबर के लास्ट ईयर में, और अभी बियानी के पास प्रेशर भी है क्योंकि उसको 100 करोड़ का इंटरेस्ट पे करना है। 22 जुलाई को ड्यू था, वो एक्सपायर हो गया है। अभी एक महीने की एक्सटेंशन है 22 अगस्त तक, तो उससे पहले उनको डील करके ये लोन पेमेंट करना है, अदरवाइज इसके ब्रांड को फर्दर डिग्रेड हो जाएगा। ये बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट है। तो जैसा बताया हमने, ये इंक्रीज करेंगे अपनी कैपेसिटी को वहां से, और आपको पता ही होगा जैसे कि कटरीना कैफ जो है वो इनकी ब्रांड एम्बेसडर है, और हमने जैसे बताया sales value include the liability भी है इसके साथ में, और दोनों के बीच में फाइनल टर्म ऑलमोस्ट एग्री हो गए हैं। अब डील का फाइनल चल रहा है, बैंक्स इसमें एंगेज हो चुके हैं अब, और ये डील जो होगी वो कैश एंड शेयर के बीच में होगी। ये एक वन ऑफ द बैंक सूत्रों ने हमें बताया ये बात। अब अगर हम बात करें मार्केट कैपिटलाइजेशन की, तो इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन 6000 करोड़ की है, एक लॉट का शेयर है, और चाहे तो आप एक शेयर ही खरीद सकते हैं। फेस वैल्यू करीब दो रुपए के आसपास है इसकी। मलाइका अरोरा भी इनकी ब्रांड एम्बेसडर है, शायद आपको पता है, और उनके साथ में शिखर धवन जी भी हैं जो उनके ब्रांड एम्बेसडर जो भारत के क्रिकेट ओपनिंग बैट्समैन है। Please consult your financial advisor before investing and trading. अब हम बात करते हैं इसके क्या क्या ब्रांड यहाँ पर है और कैसे कैसे इसको कर सकते हैं। तो जैसा हमने बताया, बिग बाजार जो है वो काफी बड़ा ब्रांड है इनके किटी में, और future, future Retail ग्रुप में वो एक बहुत ही अच्छी सक्सेस स्टोरी है, क्योंकि उसके चलते हुए काफी पॉपुलर है लो पब्लिक सब एरियाज में, और उसको हेल्प मिलती है आगे फ्यूचर को प्लान करके ग्रोथ बढ़ाने के लिए। तो बहुत अच्छा वेंचर है उनका इस काम के लिए, और हर घर में अफोर्डेबल प्राइस से सब कुछ प्रोवाइड करते हैं, तो बहुत अच्छा ब्रांड है। एफबीबी इनका ब्रांड है, डब्ल्यू एच एस स्मिथ इनका ब्रांड है, एयरपोर्ट पे आपको जरूर मिलेगा W H S Smith. Heritage Fresh इनका ब्रांड है, इजी डे क्लब इनका ब्रांड है। तो काफी सारे इनके पास ब्रांड है जो काफी अच्छे से काम करते हैं। अब चलकर जरा हम इनकी लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें, तो आपको लॉन्ग टर्म चार्ट दिखाते हैं यहाँ पर। अगर हम थोड़ा जूम आउट करें तो देखिए लॉन्ग टर्म से ये एक फॉलिंग डाउनवर्ड चैनल में है। इसकी वैल्यू करीब छह सौ रुपये हुआ करती थी और वो गिरकर करीब सत्तर रुपये तक आ गई थी, पर कोविड के बाद थोड़ा इंप्रूवमेंट आया तो वो 140 150 तक गया। उसके बाद में अभी डील थोड़ा नहीं अनाउंस हो रही है, तो इसकी वजह से ये 107 108 के आसपास चल रहा है। हमारी आपको सलाह, जैसे हमने आपको पहले बताया, इसको आप अक्यूमुलेट कीजिए। इस लेवल बहुत अच्छा लेवल है आपको, जैसे ही डील का फाइनल प्रिंट आएगा तो इस शेयर फिर आपके हाथ में नहीं आ पाएगा।
अब अगर आगे आगे बात करें, इसका हम जब से इसने लो लेवल से हाई लेवल बनाया है, इसको जरा जूम कर देते हैं, जूम आउट, तो यहाँ से देखिए जो लो लेवल से इसने हाई लेवल बनाया है उसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट करें तो जो सबसे पहले रिट्रेसमेंट आता है जहाँ से उसने बाउंस बैक लिया है वो करीब करीब 99 के आसपास है। हमने जो अपनी रेंज बताई थी आपको बदला था 95 से लेकर 105 तक आप कितना भी अक्यूमुलेट कीजिए, तो आपके पास तीन या चार दिन के टाइम था जब आप इस डील को अक्यूमुलेट कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर पहले हैं, पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सही इंफॉर्मेशन सही टाइम पे मिल सके और आप उससे प्रॉफिट कर सकें। अब जब ये इसके ऊपर चला गया तो 50% के आसपास ट्रेड कर रहा है अभी 110, 109 के आसपास। जब ये इसको क्रॉस करेगा तो अगला इसका जो हर्डल रहेगा वो 117, 118 का रहेगा, वो बहुत जल्दी क्रॉस करेगा और उसके ऊपर से तो फिर वो 100% रिट्रेसमेंट जो है 150 के आसपास जाने की कोशिश करेगा। तो बहुत अच्छा चैटर्न चार्ट पैटर्न है जिसके बेसिस पर ये आगे चलने के लिए तैयार है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैं आपका स्वागत करता हूं। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यहां पर आपको लेटेस्ट स्टॉक बेस्ड इंफॉर्मेशन मिलती है और साथ ही साथ आपको हम अपने डेली समरी भी बताते हैं। जैसे आज का हमारा निफ्टी का आ, कारोबार में हमें सत्रह हजार नौ सौ रुपए का प्रॉफिट हुआ है, इसकी डिटेल हमने रखी हुई है यहाँ पर, आपको देखना है तो देख सकते हैं। और ये पेड सर्विस है, जून के महीने में हमने फ्री रखे हुए थे यूट्यूब वीडियो पे, आप पुराने वीडियो देख सकते हैं। और हमने इस महीने इसको पेड सर्विस शुरू कर दिया है। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में अपना इन्फॉर्मेशन दीजिए, हम आपको मेल के थ्रू ये डिटेल भेज सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको एजुकेशन वीडियो भी मिलते हैं। अगर आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो बनाना है तो आप हमें बताइए, we will be more than happy to make it for you. अब अगर बात करें इसके डेली चार्ट पर तो कुछ स्टडी पैरामीटर हम उठाने की कोशिश करेंगे जिससे हमें पता लगेगा कि क्या हो सकता है इसके आगे देखने के लिए। तो अगर सबसे पहले देखें तो सुपर ट्रेंड एक ईजीएस्ट ट्रेंड इंडिकेटर होता है जो बताता है कि अभी क्या ट्रेंड चल रहा है। तो सुपर ट्रेंड ने जब से डील की फाइनलाइजेशन में डिले हो रहा है तो ये थोड़ा नीचे आ गया है। अब इसका लेवल जो है 117, जैसे ही ये 117 को क्रॉस करेगा, जो कि अगर डील की न्यूज कल आ जाती है कंफर्मेशन, जैसे हमने बताया है प्रिंट मीडिया में आने लगेगी डील की डिटेल्स, तो ये अप जाने के लिए तैयार हो जाएगा और ये 117 दो दिन में क्रॉस करके फिर ये अपवर्ड जर्नी 150 और फिर 200 के लेवल के पास जाने की कोशिश करेगा। वहीं पे अगर दूसरा पैरामीटर हम देखा जाए तो पैराबोलिक सार्क बता रहा है अभी कि ये यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है काफी अच्छा इसका, और ये एक मूवमेंट दिखाने के लिए तैयार है, या तो अप जाएगा या डाउन जाएगा, और जैसी उम्मीद है डील के हिसाब से जैसे हमारे पास न्यूज है वो अप जाने के लिए तैयार है। इसका टारगेट हम आपको आगे बताते हैं। वहीं अगर निफ्टी का कारोबार का देखें, हमने आज निफ्टी को शॉर्ट किया था, करीब करीब 11 बजे के आसपास हमने शॉर्ट करना शुरू किया था, तीन लॉट में हमने शॉर्ट किया अलग अलग इंटरवल पर, और उसके बाद में हमने उसको कवर कर लिया था बहुत जल्दी ही अपने, जब लेवल हमारा आ गया था, टारगेट थ्री हमारा बहुत जल्दी आ गया था आज कि एक घंटे के अंदर हमारा सब काम हो गया था और हम सत्रह हजार के आसपास प्रॉफिट लेके अपने घर पर चले गए थे। हमने अपना टर्मिनल ट्रेडिंग में बंद कर दिए थे। वहीं बैंक निफ्टी भी सिमिलर कारोबार किया और उस पर भी प्रेशर बना रहा, और वहां पर भी अगर किसी ने शॉर्ट किया होगा तो बहुत अच्छा प्रॉफिट बना होगा उसको अकॉर्डिंगली। अब अगर हम आगे बात करें इसके चैनल के पंद्रह मिनट का चार्ट पे अगर बताएं तो आज कोई ज्यादा एक्टिविटी नहीं रही। जनरली ये अपर सर्किट या लोअर सर्किट में रहता है, तो आज इसकी न्यूट्रल न्यूज थी और शाम को लास्ट की जो कैंडल है वो काफी काबिल तारीफ है। उस कैंडल ने उसने पिछला सारा पंद्रह मिनट का गेन जो लॉस था वो सारा कवर कर दिया है। तो जहां तक उम्मीद है, कुछ लोगों को ये खबर रहती है जनरली न्यूज आने से पहले ही, तो मार्केट के चलते हुए जो लास्ट बार बन रही है उससे लग रहा है कि आगे कुछ ना कुछ पॉजिटिव न्यूज रहेगी, क्योंकि एक बार अगर न्यूज फाइनल होकर डील आ गई, डील की डिटेल सामने आ जाती है प्रिंट में, डील की डिटेल्स की बात कर रहा हूँ, न्यूज की नहीं, तो वो फिर अपर सर्किट शुरू हो जाएगा इसका। अब अगर हम लेवल्स की बात करें तो पहले आपको हम बताते हैं हमने अपने दर्शकों को क्या बताया हुआ था यहाँ पर, आप कमेंट में बताइएगा कि आपने कर पाए कि नहीं कर पाए। हमने अपने दर्शकों को दो रेंज बताई थी, एक 105, एक सौ एक पिचानवे। इस रेंज में आप कितना भी क्वांटिटी में इसको खरीद सकते हैं ताकि आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट रहे यहाँ पर आने के लिए। हमने ऊपर की रेंज में सलाह नहीं दी खरीदने के लिए, हमने नीचे की रेंज में सलाह दी खरीदने के लिए। अब आपने अगर खरीदा है तो कमेंट में बताइएगा कितने पे आपने खरीदा है, ताकि हम आपको कस्टमाइज एडवाइस कर सके फर्दर, क्योंकि अभी हो सकता है एक दो दिन और इसी तरह से लूकवार्म रिस्पॉन्स रहे, उसके बाद फिर ये अपवर्ड जर्नी शुरू करेगा। फिर जब ये क्रॉस करेगा तो जो हमारे हिसाब से सबसे पहला रेजिस्टेंस है इसका, वो जो ऊपर आएगा वो 150 का रहेगा। पर हमने जो अपना टारगेट बताया अपने दोस्तों को वो 170 का बताया है। उसका रीजन हमारे दोस्त कुछ बोल भी रहे हैं कि हो सकता है 300 तक चला जाए। सही बात है, आप हम आपसे सहमत हैं, हो सकता है 300 भी चला जाए, पर हम थोड़ा कंजर्वेटिव टारगेट दे रहे हैं अपने हिसाब से, अपनी स्टडी के हिसाब से। हमारा टारगेट जो है 170 का है। जैसे ही डील अनाउंस होगी तो कंटिन्यूअसली अपर सर्किट चलते हुए 170 तक ये जाएगा। अगर किसी तरह से 170 के बाद क्रॉस करता है तो नेक्स्ट हर्डल जो होगा उसका 251 रहेगा। हम ये नहीं कह रहे 251 तक नहीं जाएगा या जाएगा, हम ये कह रहे हैं अगर 170 क्रॉस किया तो फिर अपवर्ड जर्नी हो सकता है दो सौ इक्यावन तक कंटिन्यू रहे। वो हम डे टू डे आपको ट्रैक करते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे। अगर कोई क्वेश्चन है तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा, हम will be more than happy to support you. अब बात करते हैं आगे क्या कर सकते हैं इसमें। यहाँ पर जैसा हमने बताया हमारा टारगेट एक सौ सत्तर रुपए का है, तीन महीने के अंदर आपको ये टारगेट मिल जाना चाहिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपना कमेंट फीडबैक दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, बाय।